हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी हथेली एक रेक्टेंगल जैसी शेप बनाती नजर आ रही है और फिंगर्स जो हैं इनकी काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही हैं, जो शो करती हैं काफी अच्छी एनालिटिक टाइप की पर्सनालिटी को। कोई भी काम या शुरू करते होंगे तो पूरे सोच समझ कर शुरू करते होंगे, पूरी तरह से एनालिसिस करके करते होंगे। काफी अच्छी लंबाई है और अगर शनि फिंगर को यहाँ पर देखा जाए तो सबसे ज्यादा लेंथ में है और बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर इन्हें काफी हार्ड वर्किंग टाइप की पर्सनालिटी के रूप में शो कर रही हैं। अगर हम बाकी फिंगर्स की लेंथ देखें तो आपको नजर आएगा इनकी सूर्य फिंगर की लेंथ थोड़ी ज्यादा है यहाँ पर इनके बृहस्पति फिंगर से, जो यहाँ पर शो करती है रिस्क टेकिंग टाइप की पर्सनालिटी को, काफी अच्छी क्रिएटिव नेचर को भी। और बृहस्पति फिंगर का थोड़ा सा शॉर्ट होना कहीं ना कहीं यहाँ पर लीडरशिप क्वालिटीज की कमी को शो करता है। और इनकी मरकरी फिंगर भी साइज में थोड़ी शॉर्ट हो रही है, जो इनके सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंस से कुछ नीचे ही रह रही है, जिसकी वजह से थोड़ी शाई टाइप की नेचर रह सकती है और कम्युनिकेशन स्किल्स में भी थोड़ी सी कमी रहने के चांसेस रहते हैं। आगे आप देख सकते हैं इनकी फिंगर्स के बीच में कुछ गैप्स आपको काफी क्लियर नजर आ रहे होंगे। इस तरह के गैप्स होना फिंगर्स के बीच में व्यक्ति को इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर देता है और ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं जिनकी फिंगर्स के बीच में कुछ गैप्स नजर आए। ओवरऑल फिंगर्स की जो थिकनेस है वो काफी अच्छी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी फिंगर के बेस फैलेंजेस काफी थिक हैं, जिसकी वजह से काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना व्यक्ति को मिलता है। और साथ ही साथ काफी सारी खड़ी रेखाएं यहाँ पर फिंगर्स के जो बेस फैलेंजेस हैं इनके ऊपर नजर आ रही हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। जो बारीक लाइन इस तरह से सीधी खड़ी हुई रेखाएं इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर दिखाई दे रही हैं। इस तरह की रेखाएं होना काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि यह व्यक्ति की नेचर को काफी हद तक काम रखती हैं और ऐसी रेखाएं होना व्यक्ति को एक सोशल टाइप का पर्सन शो, शो करती हैं। और ऐसे व्यक्ति काफी फ्रेंडली नेचर के रहते हैं जिनकी फिंगर्स के ऊपर ज्यादा खड़ी रेखाएं हों और आड़ी रेखाएं अगर हों तो वो थोड़ा सा नेगेटिव रिजल्ट देते हैं। तो यहाँ पर आड़ी रेखाएं नजर नहीं आ रही, सीधी खड़ी रेखाएं होना इनकी पर्सनैलिटी के लिए काफी अच्छा रहने वाला है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी फिंगर्स के बाद इनके माउंट्स को, इनके माउंट्स इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करते हैं इस चीज़ को देखेंगे और उसके बाद हम इनकी जो लाइंस हैं उनको भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैं एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन जो है वो बनकर सामने आ रही है, जिसमें इनकी जो शनि फिंगर है सबसे ज्यादा हाई सेट है और उसके बाद सेकंड नंबर पर आ रही है सूर्य फिंगर एंड इसी तरह से बृहस्पति फिंगर थोड़ी और लो सेट होती हुई और मरकरी फिंगर यहाँ पूरी तरह से लो सेट होती हुई, जो यहाँ पर शाई टाइप की नेचर को शो कर रही है। कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी प्रॉब्लम को यह जो फिंगर है मरकरी शो करती हुई दिखाई दे रही है। ओवरऑल कोई भी नेगेटिव चिन्ह नहीं है इनके माउंट्स के ऊपर, जो एक अच्छी चीज है इनके लिए। तो चलिए एक बार सभी माउंट माउंट्स के ऊपर जो चिन्ह बन रहे हैं उनको भी यहाँ पर चेक करते हैं और इसी तरह से आगे बढ़ते हुए लाइंस को भी देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बृहस्पति माउंट के ऊपर ऊपर की तरफ पहुँचने वाली एक रेखा यहाँ पर कुछ इस तरह से इनकी लाइफ लाइन से चलकर पहुँचती हुई और साथ ही साथ यहाँ पर पार्शियल गुरु वलय भी बनता हुआ, कंप्लीट गुरु वलय नहीं है लेकिन इसका प्रभाव फिर भी रहता है क्योंकि यह थोड़ा सा अनकम्प्लीट है और ओवरलैप्ड है। लेकिन गुरु वलय का बनना यहाँ पर व्यक्ति को रिलीजियस टाइप की नेचर देता है और समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। लेकिन अगर यह गुरु वलय कंप्लीट हो जाए तो बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं। कुछ इस तरह से एक कंप्लीट गुरु वलय बनता है, जैसे अर्ध चंद्रमा मैंने अभी आपको ड्रॉ करके दिखाया। तो अगर किसी के हाथ में ऐसा गुरु वलय बनता है तो बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं, लेकिन पार्शियल गुरु वलय बनने से भी कुछ हद तक इसके इफेक्ट्स आते हैं। व्यक्ति की जैसे जैसे एज बढ़ती है वो रिलीजियस होता जाता है और धीरे धीरे समाज में काफी मान सम्मान भी उसे मिलने लगता है। और जो प्रोग्रेस लाइन मैंने यहाँ पर ड्रॉ करके आपको दिखाई अभी, यह जो लाइन है जिसको मैं एरो कर रहा हूँ, यह प्रोग्रेस लाइन व्यक्ति को लाइफ में प्रोग्रेस दिलवाती है। और यहाँ पर एक चीज देखने वाली है कि इनकी प्रोग्रेस लाइन की शुरुआत यहाँ पर इनकी लाइफ लाइन से होती नजर आ रही है, लेकिन अगर आप आगे देखें तो यहाँ से प्रोग्रेस लाइन चलकर कुछ इस तरह से आगे से जो माइंड लाइन से दोबारा शुरू होती नजर आ रही है। तो यह चीज शो करती है कि ऐसे व्यक्ति अपने शार्प माइंड की वजह से लाइफ में प्रोग्रेस पाते हैं। प्रोग्रेस काफी अच्छी लाइफ में रहती है और जब माइंड लाइन भी बीच में इन्वॉल्व हो जाती है तो ऐसे व्यक्ति का माइंड बहुत शार्प रहता है और अपने उसी शार्प माइंड की वजह से लाइफ में काफी तरक्की कर लेते हैं ऐसे लोग। आगे बात करते हैं शनि माउंट की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो शनि माउंट है काफी अच्छी स्पेस शनि माउंट को मिल पा रही है। और अगर शनि रेखा को देखा जाए तो शनि रेखा यहाँ पर इनके हाथ में चंद्रमा के एरिया से शुरू होती हुई आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से इनकी जो शनि रेखा है चलती हुई नजर आ रही है, लगभग यहाँ से ऊपर की तरफ उठती हुई और आगे चलकर थोड़ी ओवरलैप होती हुई यहाँ तक इनकी शनि रेखा बिल्कुल सीधी चल रही है। और यहाँ पर जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है जो जहाँ पर माइंड लाइन को यह रेखा काटती है, लगभग 36 के आसपास की एज बनती है यहाँ पर। और आप देख सकते हैं 36 के अराउंड एज से पहले से ही यह रेखा अपना रुख बदल रही है, यानी एक सीधी लाइन चलती हुई और 35 के आसपास की एज से लाइन जो अपना कोर्स चेंज करती हुई, तो यहाँ पर एक चेंज रहेगी लाइफ में, पॉजिटिव चेंज आने की संभावना रहेगी। अदरवाइज इनकी जो शनि रेखा है काफी स्ट्रांग है, जो यहाँ पर शो करती है कि काफी अच्छी इनकम इनकी लाइफ में रहेगी और साथ ही साथ काफी तरक्की भी देती है। ऐसी लाइन कंफर्टेबल लाइन की लाइफ की तरफ इशारा करती है एक स्ट्रांग शनि रेखा। तो यहाँ पर शनि माउंट का अच्छे साइज में होना हार्ड वर्किंग बनाता है इंसान को, और शनि रेखा का अच्छा होना यह शो करता है कि ऐसा व्यक्ति अपनी हार्ड वर्क से काफी अच्छी अचीवमेंट्स कर लेता है। और दूसरी चीज आप देख सकते हैं यहाँ पर मरकरी लाइन मौजूद है कुछ इस तरह की, जो बीच में थोड़ा सा एरिया खुला रह जाता है मनी ट्रायंगल बनने में, अदरवाइज यह मनी ट्रायंगल कुछ इस तरह से बनता हुआ दोनों तरफ से थोड़ा एरिया खुला रहना शो करता है एक्सपेंसेस को, काफी ज्यादा खर्चीली नेचर रह सकती है इनकी, पैसा बचाने में थोड़ी दिक्कत होगी लेकिन इनकम इनकी यहाँ पर लाइफ में काफी अच्छी रहती हुई दिखाई दे रही है। आगे आप देख सकते हैं इनकी जो इनका माउंट है सूर्य माउंट, और उसके साथ साथ शनि माउंट के ऊपर अगर देखा जाए तो एक फिश का चिन्ह भी काफी क्लियर बनता हुआ जो बहुत ही बेनिफिशियल माना जाता है। इस तरह का फिश का चिन्ह शनि माउंट के ऊपर बनना व्यक्ति को स्पिरिचुअल नेचर का तो बनाता ही है, साथ ही साथ तंत्र मंत्र या ऐसी चीज, ऐसी विद्याएं जो ऑकल्ट साइंसेज हैं जैसे ज्योतिष विज्ञान है, palmistry है, टैरो रीडिंग है, ऐसी जो चीजें हैं, ऐसी विद्याएं हैं, इनमें व्यक्ति का इंटरेस्ट रहता है और ओल्ड एज में चलकर ऐसा व्यक्ति इनमें से किसी चीज को सीखने की कोशिश भी कर सकता है, क्योंकि यह चिन्ह जो रहता है प्रॉमिस करता है कि ऐसी चीजों की तरफ इंडिकेशन देता है कि रुझान रह सकता है व्यक्ति का। और यह चिन्ह यहाँ पर शनि माउंट के ऊपर बिल्कुल ऊपर होना ओल्ड एज में इस चीज की तरफ से इन्हें बेनिफिट दिलवा सकता है। आगे आप देख सकते हैं इनका जो सूर्य माउंट है, यहाँ पर सूर्य माउंट थोड़ा सा लो सेट होता हुआ और सूर्य रेखा कुछ इस साइज की बनती हुई, बहुत ज्यादा लंबी सूर्य रेखा ना होना यहाँ शो करता है कि नेम एंड फेम मिलने में थोड़ी सी दिक्कत रह सकती है, लेकिन ओल्ड एज में इस रेखा के एक्टिवेट होने से ओल्ड एज में अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में रहने के चांसेस रहेंगे। मरकरी की बात की जाए तो मरकरी रेखा को हमने देखा यहाँ पर बनती हुई और उसके अलावा कुछ सीधी खड़ी रेखाएं यहाँ पर मरकरी माउंट के ऊपर मौजूद हैं जो बिजनेस एक्यूमेन को बढ़ाती हैं और जिसकी वजह से व्यक्ति बिजनेस में भी काफी कामयाब हो सकता है। आगे आप देख सकते हैं इनकी लाइंस को, मेजर लाइंस को, तो हार्ट लाइन की बात करते हैं। यहाँ पर इनकी जो हार्ट लाइन है वो सेंटर में एक आइलैंड बनाते हुए नजर आ रही है, जो एक अच्छा चिन्ह नहीं माना जाता palmistry में। किसी भी रेखा के ऊपर द्वीप का चिन्ह बनना, आइलैंड का चिन्ह बनना उस रेखा को कमजोर करता है। तो हार्ट लाइन के बिल्कुल सेंटर में यानी लगभग 40 प्लस 45 के एज में यह कुछ दिक्कत हार्ट से रिलेटेड इन्हें दे सकती है। इमोशनल सेटबैक्स मिलने के चांसेस रहेंगे काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर इनकी जो हार्ट लाइन है इसमें काफ़ी सारी ऐसी रेखाएं नजर आ रही हैं जो नीचे की तरफ चलती हुई दिखाई दे रही हैं। तो इस तरह से ज़्यादा रेखाएं होना व्यक्ति को ओवर इमोशनल बनाता है और ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में कई बार इमोशनली हर्ट भी होते हैं। ओवरऑल इनकी जो हार्ट की लाइन है वो बिल्कुल सीधी चलती हुई एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी की तरफ इशारा करती है, लेकिन प्रैक्टिकल होने के साथ साथ यह इनके इमोशनल होने की तरफ भी इंडिकेशन देती है। माइंड लाइन की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी माइंड की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है, जो एक बहुत ही शार्प माइंड की तरफ इशारा करती है। और यहाँ पर माइंड लाइन और लाइफ लाइन के बीच में गैप का होना शो करता है एक रिस्पॉन्सिबल टाइप की पर्सनालिटी को, लेकिन थोड़ी जिद्दी नेचर को भी। यहाँ पर इस तरह का गैप व्यक्ति को बचपन से ही रिस्पॉन्सिबल बनाता है। ऐसे लोग जिनके हाथ में एक बड़ा गैप रहता है इन दोनों रेखाओं के बीच में, ऐसे व्यक्ति बचपन से ही इनके ऊपर जिम्मेवारियां किसी न किसी तरह से पड़ जाती हैं और ऐसे लोग अपनी जिम्मेदारियों को एक अच्छी तरीके से निभाना भी जानते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरह की इंडिकेशन नजर आ रही है। आगे देखते हैं इनकी लाइफ लाइन को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ लाइन जो अपने अंत में एक फिश जैसा चिन्ह बनाती हुई, इस तरह का चिन्ह व्यक्ति को फॉरेन में सेटलमेंट दिलवा सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं एक रेखा का बाहर की तरफ निकलना और केतु एरिया के ऊपर कुछ इस तरह का चिन्ह बनना शो करता है विदेश यात्राओं को और फॉरेन सेटलमेंट को भी। एक अच्छा यहाँ पर शुक्र माउंट का होना व्यक्ति को हर तरह की सुख सुविधाएं देता है, लग्जरीज लाइफ में मिलती रहती हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारी रेखाओं का ऊपर की तरफ चलना जो लाइफ में कई प्रोग्रेस के चांसेस को दर्शाती हैं। ओवरऑल यहाँ पर चंद्रमा के एरिया से लाइन का ऊपर की तरफ बढ़ना और लाइफ लाइन की एक ब्रांच का चंद्रमा एरिया तक पहुंचना व्यक्ति को फॉरेन ट्रैवल तो जरूर करवाता है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं इनका जो माउंट ऑफ वीनस है काफी उभरा हुआ है, जिसकी वजह से लाइफ में एक तरह से लग्जरीज रहेंगी, सेंसुअलिटी रहेगी। और यहाँ पर एक आड़ी रेखा का होना, कुछ इस तरह की कॉम्बिनेशन बनना व्यक्ति को किसी न किसी तरह की एडिक्शन में भी डाल सकता है। तो इस तरह से इन्हें एडिक्शन जैसे अल्कोहल की या स्मोकिंग की ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। और ओवरऑल कोई भी और मेजर प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रही। काफ़ी अच्छे चिन्ह हैं इनके हाथ में जो इन्हें काफ़ी अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स देने वाले हैं। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।